द्विघात समीकरण के मूल एवं गुडांकों के संबंध द्विघाती बहुपद में हमने बहुबद के शुन्यक एवं गुडांकों में संबंध देखा था वही संबंध द्विघाती समीकरणों के मूल एवं गुडांकों से भी होता है माना समीकरण AX की खाद दो धन BX धन C बराबर 0 के मूल के मूल अलफा और बीटा है जहां A शून के बराबर नहीं है इस तरह से A, B, C वास्त्विक संख्याय है तब एक्स रिण अलफा कोष्टक में दूसरे कोष्टक में X रिण बीटा कोष्टक बन बराबर 0 या X की खाद दो रिण अलफा धन बीटा एक्स धन अलफा बीटा बराबर 0 वर्ग समीकरण होगा इसे हम समीकरण एक मान लेते हैं वर्ग समीकरण एक्स की खाद दो धन बी एक्स धन सी बराबर 0 को निमलिखित रूप से भी लिखा जा सकता है कहीं हम इसके दोनों पक्षों में ए से भाग कर देंगे तो यह होगा हमें एक ही समीकरण के दो रूप है अतहां इनकी तुलना करने पर हम पाते हैं कि मूलो का योगफल अलफा धन बीटा बराबर रिण बीबटा ए यह अलफा धन बीटा यह मूलो का योग है समीकरण एक और समीकरण दो में हम तुलना करेंगे एक्स के सामने अलफा धन बीटा है यहां पर हमारे पास एक्स के का जो गुणांक है यहां एक्स का गुणांक रिण अलफा धन बीटा है और यहां एक्स का गुणांक बीटा ए है इन दोनों की तुल्ना करने पर मुलो का योग अल्फा धन बीटा बराबर रिण B बटाए हो जाएगा रिण ये वाला यहां बिबटाए में ले लिए रिण B बटाए होगा तथा मुलो का योग तथा मुलो का गुड़न फल अल्फा बीटा बराबर जब हम गुडणफल अल्फा बीटा लेते हैं समीकरण एक और समीकरण दो का जो इस्थिरांख है अल्फा बीटा ये गुडणफल है जो की समीकरण दो से तुलना करें तो अल्फा बीटा सी बटा ए होता है इस तरह से हमने मूलो का योगफल अल्फा धन बीटा बराबर रिण बी बेटा ए प्राप्त किया तथा मूलो का गुडण फल अल्फा बीटा जो है C बटा A है यह हमारे दो सूत्र मूलो का योगफल अलफा धन बीटा रिण बी बटा ए और तथा मूलो का गुणन फल अलफा बीटा वरबर सी बटा ए प्राप्त होता है